हेलो बचो, आज मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ, चिडिया और कोवे की कहानी, ती कहानी, अच्छा, एक था कोवा, और एक थी चिडिया, एक थी चिडिया कोवे का घर था गोबर का, और चिडिया का घर था मोँ का, अब एक तिन बहुत बारिशोई, क्या हुआ, बहुत बारिशोई, तो बारिस में कववे का घर कववे का घर तूट गया चिके आप कववे ने सोचा कि मैं चिडिया दीदी के घर जाकर उनसे मदद मागताओ आप कववा चिडिया दीदी के घर गया बोला चिडिया दीदी चिडिया दीदी क्या मैं तुम्हारे घर आ जाओ चिडिया दीदी चिडिया दीदी क्या मैं तुम्हारे घर आ जाओ चिडिया बोली नहीं नहीं कवे राजा अभी मैं अपने बच्चे को नहला रही हूँ क्या अभी मैं अपने बच्चे को नहला रही हूँ तुम कुछ देर बाद आना कवा वापस चला गया तो हुआ वापस चला गया, फिर थोड़ी देर बाद आया, थोड़ी देर बाद आया, बोला, चिरिया दीदी, क्या मैं तुम्हारे घर आजाओं? चिरिया दीदी, चिरिया दीदी, क्या मैं तुम्हारे घर आजाओं? चिरिया बोली नहीं, चिरिया बोली नहीं कोवे राजा, अभी मैं अपने बच्चे को दूत पिला रही हूँ, तुम कुछ दे बाद आना, कोवा फिर से वापस चला गया, कोवा फिर से वापस चला गया, और कुछ देर बाद फिर आया, अब उसे चिरिया के घर से खिचडी पकने की खुश्बु आ रही थी, क्या? चिरिया के घर से कोवे को खिचडी पकने की खुश्बु आ रही थी, अब उसने सोचा, आज तो मैं चिरिया के घर जा कर ही रहू और वो बोला चिडिया दीदी चिडिया दीदी क्या मैं तुम्हारे घर आ जाओं चिडिया ने कहा नहीं नहीं कोवे राजा अब मैं अपने बच्चे को सुला रही हूँ तुम कुछ देर बाद आना लेकिन कोवे ने चिडिया की बाद नहीं मानी और उसको खिचडि खानी थी इसलिए वो बनती हुई खिचडि के बरतन पर बैट गया कोवा बनती हुई खिचडि के बरतन पर बैट गया और पीछे से आग ने कोवे की पूँच पकर ली और कोवा जलने लगा और वो वहां से भागा ठीक है बच्चो कोवे ने लालच किया खिचडि का और आफ़र उसके गले पड़ गई और वो वहां से भागा इसलिए हमें लालच नहीं करना चाहिए ठीक है बच्चो